पिछले महीने आपने एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट में किया था, काफी वायरल भी हो गया था। एक बार मैं उसको रेफर करना चाहता हूं और फिर मैं उस पर आपसे एक सवाल भी पूछना चाहता हूं। एक बार देख लेते हैं जून में जो अनिल जी का बहुत वायरल वीडियो हुआ था भारत के फ्यूचर को लेकर, उसमें उन्होंने क्या कहा था।
अगर एफ आई 2008 से लेकर अब तक का बेच चुके हैं, जो हमारी अब तक की रिसर्च बता रही है, तो मैं आपकी बात से पूरी तरह से असहमत हूं, माफ कीजिएगा, पूरी तरह से असहमत हूं कि रिटेल के पैसे लगेंगे। इस बार मेरा बहुत स्ट्रांगली और मजबूती से यह मानना है कि इस बार रिटेल पैसा बनाकर जाएगा, अभी भी बनाया है, आगे भी बनाएगा, बशर्ते कि आपको इन्वेस्टर होना पड़ेगा। अल्टीमेटली हमारे यहाँ जो मेरा समझना है, उस तरह की तेजी बनेगी और उतनी लंबी तेजी बनेगी जो एक जमाने में जापान में बनी थी।
जी,
जापान में 40-45 साल का बुलरन आया था, लंबा वाला एक्सपांशन पीरियड।
बिल्कुल एक्सपेंशन पीरियड था
मैं बताता हूं क्यों, मैं दो मिनट लूंगा लेकिन मैं बताता हूं क्यों। दुनिया में दो बड़ी अर्थव्यवस्था है, एक अमेरिका है और दूसरी चाइना है।
जी,
अमेरिका की अर्थव्यवस्था चलती है कंजम्पशन पे और चाइना की अर्थव्यवस्था चलती है प्रोडक्शन पे।
बिल्कुल।
दो सिलेंडर है अर्थव्यवस्था के जो आपकी अर्थव्यवस्था को मजबूती देते हैं, भगाते हैं। जैसा एरोप्लेन चलता है ना, दो सिलेंडर पे, दो इंजन पे, ये दो इंजन है। हिंदुस्तान एकमात्र ऐसा एरोप्लेन बनने जा रहा है जहां दोनों सिलेंडर काम कर रहे हैं।
हम्म, करेक्ट, एब्सोल्युटली, हम्म, बिल्कुल,
कंजम्पशन 130 करोड़ 140 करोड़ हम हैं, इससे ज्यादा कंज्यूमर मिल नहीं सकते। दूसरी तरफ जिस तरह से प्रोडक्शन बेस्ड इकोनॉमी हम बना रहे हैं, मुझे लगता है आने वाला समय, आने वाला 10 साल, 15 साल, 20 साल और हमारी जनरेशन के बाद जो आए हैं दुनिया में, वो बहुत खुशनसीब हैं कि वो हिंदुस्तान का सबसे बढ़िया पीरियड देखेंगे।
हम्म,
ये मेरा बहुत स्ट्रांग बिलीफ है।
करेक्ट,
और जो हमारी सेविंग्स का फाइनेंशियलाइजेशन हो रहा है, अब तक हम सिर्फ सोना ले लेके जमीन में गाड़ते थे या बहुत हो गया तो बैंक की एफडी करा दी, पोस्ट ऑफिस में डाल दिया, उसके बियॉन्ड नहीं। अब वो जो कल्चर फैल रहा है, हाँ ये कोई एक तरफा तेजी नहीं है, इसमें बीच बीच में झटके लगेंगे, बहुत सारे कमजोर ट्रेडर्स जो डिसिप्लिन नहीं रखने वाले इन्वेस्टर्स वो बाहर भी होंगे, लोगों का भरोसा भी टूटेगा, सब कुछ होगा। लेकिन अल्टीमेटली मुझे लगता है कि एक वो जमाना आएगा जहां न सिर्फ हमारे इन्वेस्टर्स हमारे मार्केट को डोमिनेट करेंगे, बल्कि अब इसके आगे और एक बड़ा आपको स्टेटमेंट दे रहा हूं, आशु जी ध्यान से सुनिएगा, बल्कि हम इतने बड़े होंगे कि दुनिया भर के बाजारों में जाकर हम पैसा लगाएंगे और ये बोलेंगे ये भारत के एफ आई है जो आकर हमारे यहाँ पैसा लगा रहे हैं। याद रखना मेरे शब्दों को, हम मुलाकात करेंगे 10 से 15 साल बाद, ठीक है। बहुत ही अच्छे राष्ट्र के नाम संदेश है जिसमें कोई मतलब हंड्रेड परसेंट मैं मतलब है दिल से बोल रहा हूं, इसमें कहीं कोई डाउट ही नहीं है कि आने वाले 15 20 25 साल हमारे ही हैं।
आने वाले 10-15 साल हमारे ही हैं। दिल से बात करी थी अनिल जी, और ऑन द स्पॉट ये व्यू, ऐसा नहीं कि कुछ प्लान किया था, ये ऑन the spot दिल से बात निकली थी।
I think साढ़े तीन बजे के आसपास हुआ था, चौदह जून।
हाँ, क्लोजिंग शो में ये, ये तीन बजे, तीन से साढ़े चौदह जून को। इंटरेस्टिंग बात है ये सर, चौदह जून को आपने ये बात करी, सोलह तारीख को बैंक निफ्टी का बॉटम, सत्रह जून को निफ्टी का बॉटम, एफआईएस की खरीदारी वहां से लौटी है, कल भी थोड़ा बाय फिगर है, रिसेंटली भी थोड़ा उन्होंने बाइंग करा है, तो लग रहा है कि बाजार आपकी बात सुनने के लिए तैयार था। लॉन्ग टर्म तो आपने एक व्यू दे दिया, बट इस बात पर जरा एक बार बात आए, क्योंकि ग्लोबल आर्थिक स्थिति की जो भी बात हो रही है, हमने दो दिन पहले एक वो लिंक भी किया कि भारत में तो मंदी नहीं आने वाली है,
राइट। नहीं दीपा, अगर अमेरिका वाले मंदी नहीं सोचे तो हम क्यों सोचे?
हम क्यों से सोचें?
प्रॉब्लम तो उनकी वहां सबसे ज्यादा है। नो डाउट कि ऐसा नहीं कि इन्फ्लेशन हमारी प्रॉब्लम नहीं है, हमारी भी है, हंड्रेड परसेंट है, और हमारे यहाँ भी इन्फ्लेशन जो है वो हमारी एक्सेप्टेबल लिमिट से कहीं ज्यादा है, ठीक है ना।
जी।
लेकिन इन्फ्लेशन के साथ अगर आपको ग्रोथ मिल रही है और इन्फ्लेशन के साथ आपकी इंटरेस्ट रेट्स अगर बैलेंस्ड है तो फिर आपकी चिंता लिमिटेड है, करेक्ट।
हम्म। जी। लिमिटेड है।
आप अगर सात परसेंट के इन्फ्लेशन पे और पांच परसेंट के आसपास आपकी इंटरेस्ट रेट्स है तो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट आपकी ज्यादा नहीं है। फिर उसके बाद आप बहुत दो परसेंट की नेगेटिव इंटरेस्ट रेट्स पर आप चल सकते हैं, जहां दूसरे देशों को सात सात परसेंट छह छह परसेंट नेगेटिव इंटरेस्ट रेट्स पर चलना पड़ रहा है।
चल सकता।
तो मेरे ख्याल से उस लिहाज से हम काफी बेहतर हैं। रहा ग्रोथ का सवाल, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि हमारी ग्रोथ उनसे बेहतर रहेगी। अगर अमेरिका की कम हुई भी तो हमारी भी कम होगी, लेकिन उसके बावजूद हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी में तो रहेंगे ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसीलिए मेरा मानना है, जहां तक सवाल है चौदह जून का, दीप देखिए उस समय ओवर पेसिमिज्म था, पंद्रह हजार दो सौ के आसपास, बत्तीस हजार दो सौ तीन सौ के आसपास किसी को लेना नहीं था।
यस।
और तब हम, मुझे याद है उस दिन ये भी कहा था कि पचास परसेंट आप अपना अब तक टोटल कम से कम म्यूचुअल फंड्स में डाल दीजिए या मार्केट में पैसा लगाना लगा लीजिए, टुकड़ों में लगाइए।
बिल्कुल कहा था, कहा था
एक और चीज वो भी कहा था, बता दूं कि मीडियम ब्लास्ट एसआईपी कीजिए, बारह इंस्टॉलमेंट आपकी भेज दीजिए, क्योंकि ये अगला एक साल आपके पैसे लगाने के लिहाज से तीन साल आगे आपको बढ़िया रिटर्न करके मिलेंगे।
बारह महीने में। एब्सोल्युटली।
अब वो बात अलग है कि चौदह जून से चौदह जुलाई या तीस जुलाई तक मार्केट चार छह हफ्तों में आपको रिटर्न दे दे या चार छह साल लगाए, ये कहना हमेशा मुश्किल होता है। लेकिन कुछ कुछ सिग्नल ऐसे होते हैं जहां पर आपको हमेशा खरीदारी करने के लिए बढ़िया संकेत मिल जाते हैं। पेसिमिज्म, एफआईएस की index long position lowest level पर, कैपिचुलेशन हो चुका है, काफी कैश मार्केट के स्टॉक्स चालीस चालीस पचास साठ परसेंट गिर गए, इनफैक्ट निफ्टी के स्टॉक गिर गए चालीस पचास परसेंट, और नंबर्स आपके तब तब भी सारी कंपनियों के रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं। सो I think वहां से हम काफी बेहतर हैं। कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। सिर्फ फिर से यही कहूंगा कि पंद्रह हजार दो सौ पर डर था, वहां कॉन्फिडेंस चाहिए था। सत्रह हजार पांच सौ छह सौ आएगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ेगा। वहां पर थोड़ा सा आपको सावधान रहना है। जो एसआईपी इन्वेस्टर्स हैं, जो रेगुलर इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए चिंता की बात नहीं। जो day to day market trade करते हैं उनके लिए भी चिंता की बात नहीं, क्योंकि डे टू डे वालों के लिए भी रोज का मार्केट है, रोज स्टॉप लॉस ऊपर या नीचे के वो लगाकर ट्रेड करते हैं डिसिप्लिन के साथ। पोजिशनल जो दिक्कत कहाँ आती है, जो पोजिशनली मार्केट को देख रहे हैं उनके लिए ज्यादा समस्या है, क्योंकि पोजिशनली आजकल मार्केट एक एक डेढ़ डेढ़ महीने में जिस तरह से अपना स्टांस बदलता है, उन ट्रेडर्स के लिए जो पोजिशनल ट्रेडर्स है, जो चार छह हफ्ते का व्यू लेकर मार्केट में उतरते हैं, पंद्रह हजार दो सौ पे उनसे लिया नहीं जाएगा, सत्रह हजार छह सौ पे बेचा नहीं जाएगा, करेक्ट।
हम्म उनके लिए ज्यादा समस्या। एग्जैक्टली। हम्म
तो उन्हीं के लिए दिक्कत है। बाकी लॉन्ग टर्म तो आप कोई इशू है ही नहीं जिसका तीन साल पांच साल का व्यू है। शॉर्ट टर्म वाले का भी कोई व्यू नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर आज सोलह नौ सौ के नीचे बंद होता है तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स को अपना स्टॉप लॉस लगा के निकल ही जाना है, तो भी आप डिसिप्लिन पे हैं।
Exactly.
So I think positional view लेने वाले इन्वेस्टर्स को अब जब वो खरीदारी करें तो सेलेक्टिवली खरीदारी करनी है, बस सेलेक्टिवली खरीदारी करनी।
सेलेक्टिवली खरीदारी करनी है, बिल्कुल। तो चलिए ये आपको ध्यान में रखना है, बाजार ऊपर नीचे रहेगा, बट अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को अच्छी तरह से मेंटेन करेंगे तो आप फायदे में ही रहने।